आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल भैया आपने बिल्कुल सही पढ़ा, गुजरात के अंदर High Court की तौहीन हो रही है। सर ऐसा कैसे कह रहे हो High Court की तौहीन हो रही है? जरा इस ऑर्डर को देख लो। ये ऑर्डर पास हुआ है 29 दिसंबर 2023 को, और ये जो ऑर्डर है कौन से पीरियड का है? जुलाई 17 से मार्च 18 का। तो सर इसमें दिक्कत क्या है? 17-18 के जो ऑर्डर इशू करने की डेट है 31 दिसंबर है, पूरे हिंदुस्तान में यही है, तो गुजरात में तौहीन क्यों हो रही है? भैया गुजरात में तौहीन इसलिए हो रही है क्योंकि गुजरात में High Court ने एक ऑर्डर दिया था, High Court ने ऑर्डर दिया था और ऑर्डर में यह लिखा था कि स्टे लगा दिया है हमने कि भाई कोई भी व्यक्ति, कोई भी GST ऑफिसर ना तो कोई नोटिस इशू करेगा ना कोई ऑर्डर इशू करेगा। सर ऐसा स्टे क्यों लगाया था? अगर आपने मेरी पिछली वीडियो देखी हो तो उसमें हमने डिस्कस ये बात का करा था कि भाई ये जो 17 18 18 19 के जो ऑर्डर थे या जो नोटिस की डेट थी ये निकल चुकी थी, लेकिन गवर्नमेंट ने 31 मार्च को नोटिफिकेशन निकालकर इसकी डेट को एक्सटेंड करा था। और जो एडवोकेट अविनाश पोदार जी है उन्होंने या High Court में इसे चैलेंज करा था कि ये नोटिफिकेशन गलत है। तो High Court ने क्या बोला कि भाई जब तक इस मामले की सुनवाई नहीं हो जाती तो कोई भी GST ऑफिसर ना तो कोई नोटिस निकाले ना कोई ऑर्डर निकाले, ठीक है ना। अगर वो नोटिस या ऑर्डर निकालता है तो इसका मतलब High Court की तौहीन कर रहा है वो। तो यहाँ पर जो गुजरात के अंदर जो भी 31 दिसंबर से पहले नोटिस और ऑर्डर आ रहे हैं, आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ ये गलत है या नहीं है, क्या ये High Court की तौहीन है या नहीं है। क्योंकि अब आपका मुद्दा ये होगा कि सर अगर इन्होंने 31 तारीख को, अगर 31 तारीख को ऑर्डर नहीं निकाला तो फिर तो इनकी टाइम लिमिट ही चली जाएगी। नहीं भाई साहब, इनकी टाइम लिमिट नहीं जाएगी। क्यों नहीं जाएगी? अगर आपने सेक्शन 75 पढ़ा हो, कितने लोगों ने पढ़ा है सेक्शन 75? सर हमने तो नहीं पढ़ा। तो भाई सेक्शन 75 पढ़ लेना, ठीक है ना। हमारे अर्जुन कोर्स में हम सेक्शन 75 पढ़ाते हैं, अभिमन्यु बैच में भी पढ़ा रहे हैं। तो सेक्शन 75 क्लियर ये कहता है कि अगर where the service of notice और issuance of order is stay by an order of a court, कि अगर किसी High Court ने नोटिस इशू करने पर या ऑर्डर इशू करने पर स्टे लगा रखा है और मान लो वो स्टे लगाया उन्होंने दो महीने तक के लिए, तो दो महीने तक के लिए अगर वो स्टे लगाया तो जो टाइम लिमिट है नोटिस और ऑर्डर इशू करने की, उसमें से वो दो महीने का पीरियड एक्सक्लूड कर दिया जाएगा। तो इसका मतलब ये था कि अभी High Court को, ठीक है ना, High Court ने जो अपना आदेश दिया था उसके बाद गुजरात वालों को ये नोटिस या ऑर्डर इशू नहीं करने चाहिए थे। तो अगर आपको इस तरह का कोई ऑर्डर आ रहा है, अगर आप उसकी अपील फाइल कर रहे हैं या नोटिस आ रहा है, तो आप उसके रिप्लाई में लिख सकते हैं कि जब इस तरह के नोटिस और इशू ऑर्डर इशू करने पर High Court ने स्टे लगा रखा है तो आप ऐसा क्यों कर रहे हैं। ऐसा करना तो High Court की तौहीन है। इसके अलावा अब आपका क्वेश्चन ये होगा कि सर क्या ये सारी चीज़ें हम दिल्ली में भी लगा सकते हैं, महाराष्ट्र में भी लगा सकते हैं या गुजरात पे ही एप्लीकेबल होगी? भाई देखो, वैसे तो वैसे तो जो गुजरात की जजमेंट आई है वो गुजरात में ही एप्लीकेबल होगी, लेकिन जब आप अपने दिल्ली के नोटिस ड्राफ्ट कर रहे हैं तो वहां पर भी इस चीज़ को मेंशन कर सकते हैं, क्योंकि ये है तो एक नेशनल लेवल का इशू। और अगर गुजरात ने अगर गुजरात ने आपके फेवर में डिसीजन दे दिया कि ये नोटिस और ऑर्डर सब गलत हैं, तो दिल्ली वाले भी इसे यूज करेंगे, दिल्ली वाले भी High Court जाएंगे, महाराष्ट्र वाले भी High Court जाएंगे। तो आपको अगर नोटिस ऑर्डर आ रहे हैं तो आप इसमें ये चीज़ ले सकते हैं। और मेरी जो गुजरात में नोटिस और ऑर्डर आ रहे हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि भाई आपके High Court ने जब ऑर्डर दिया है कि नोटिस और ऑर्डर ऐसे इशू मत करो, जब इस पर स्टे लगा हुआ है, तो तब आपको ये नोटिस और ऑर्डर इशू नहीं करने चाहिए। अब इसमें ना, इस ऑर्डर में एक चीज़ और बड़े मजे की है, अगर आप, आप इस ऑर्डर में देखो तो इसमें टैक्स तो है जीरो, यहाँ पर टैक्स तो है जीरो और इंटरेस्ट और पेनल्टी लगाई हुई है। सर ऐसे कैसे हो सकता है? तो मैं आपको बता दूं, बहुत लोग ना चालाक बनते हैं, बहुत लोग क्या चालाकी करते हैं, वो टैक्स तो जमा करा देते हैं, वो टैक्स तो जमा करा देते हैं, लेकिन इंटरेस्ट और पेनल्टी जमा नहीं कराते। और कई बार तो GST ऑफिसर, मैंने खुद दिल्ली के GST ऑफिसर्स को देखा है, वो क्या करते हैं कि क्लाइंट ने टैक्स जमा करा दिया डीआरसी जीरो थ्री से, और उन्होंने उसके बाद क्या कर दिया, प्रोसीडिंग को ड्रॉप कर दिया, प्रोसीडिंग को ड्रॉप कर दिया, टैक्स जमा कराया लेकिन क्लाइंट ने इंटरेस्ट जमा नहीं करा, टैक्स जमा कर दिया, इंटरेस्ट जमा नहीं करा, और उन्होंने प्रोसीडिंग को ड्रॉप कर दिया, ऑर्डर पास कर दिया, और ऑर्डर पास करते समय लिख दिया कि भाई डीआरसी जीरो थ्री से पेमेंट हो गई और प्रोसीडिंग ड्रॉप। अब आप बताओ क्या ये ऑफिसर ने सही करा?
क्या ये ऑफिसर ने सही करा? मेरे हिसाब से तो सही नहीं करा, क्योंकि जब आपने टैक्स ले लिया तो आप इंटरेस्ट को कैसे छोड़ सकते हो? आप तो इंटरेस्ट छोड़ ही नहीं सकते, क्योंकि जब आप इसकी लैंग्वेज को पढ़ोगे, इस तरह के नोटिस की लैंग्वेज को पढ़ोगे, तो वहां पर उन्होंने क्लियर लिखा हुआ है, वहां पर इन्होंने क्लियर लिखा हुआ है कि सेक्शन 73(8, ठीक है ना, सेक्शन 73(8 की जैसे ही तुम्हारे पास टैक्स लग गया तो आपको सेक्शन 50 के हिसाब से इंटरेस्ट देना है, ठीक है ना, वो आपको इंटरेस्ट देना ही पड़ेगा, आप उस इंटरेस्ट से बच नहीं सकते। तो टैक्स के साथ इंटरेस्ट जरूर आता है। तो जो लोग बाग अपना टैक्स जमा करके प्रोसीडिंग को ड्रॉप कर रहे हैं, या जो ऑफिसर क्लाइंट से टैक्स जमा करवा के प्रोसीडिंग को ड्रॉप कर रहा है, तो मेरे हिसाब से वो गलत है। आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ, सर ऐसा ऑफिसर करते क्यों हैं कि टैक्स जमा करा लिया और इंटरेस्ट की प्रोसीडिंग ड्रॉप करा दी? अरे तुम तो सब समझदार हो, ऐसा ऑफिसर क्यों करते हैं? मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। लेकिन यह गलत है। सर क्या इनके खिलाफ कोई कार्रवाई हो सकती है? आंसर इज यस, कि भाई अगर ये जिन्होंने जितने भी ऑर्डर ड्रॉप करे, अगर इन ऑर्डर को दोबारा से रिव्यू कर लिया गया या इसमें से 10% 20% ऑर्डर को भी रिव्यू कर लिया गया, तो उस केस में ऑफिसर से सवाल पूछा जाएगा कि भाई जब सामने वाले व्यक्ति ने डीआरसी 03 से टैक्स दे दिया तो तुमने इंटरेस्ट क्यों नहीं लिया, इंटरेस्ट ड्रॉप कैसे कर सकते हो तुम? तो मुझे नहीं पता वहां पर ऑफिसर लोग क्या जवाब देंगे, ठीक है ना। या अगर किसी ऑफिसर ने कोई भी ऐसे केस को क्लोज कर दिया, कोई भी ऐसे क्लोज को सेटलमेंट करके क्लोज कर दिया, प्रोसीडिंग ड्रॉप कर दी, तो वो केस दोबारा ओपन होने के चांस हैं। तो आप ये मत समझना कि भाई तुम डिपार्टमेंट गए और वहां पर सेटलमेंट करके खुश होकर प्रोसीडिंग ड्रॉप का ऑर्डर लिया है तो गंगा जी नहा लिए, गंगा जी नहीं नहाए, ठीक है ना। क्योंकि अगर आप ये प्रोसीडिंग ड्रॉप करा देते हो, बाद में उसके ओपन होने के चांसेस हैं। और कई जगह पर तो ऐसा भी हो रहा है कि तुम गए डिपार्टमेंट में, सारी चीजें दे दी, कर दी, सब कुछ बात हो गई, सेटलमेंट हो गया, फिर दोबारा से ऑफिसर ने ऑर्डर कर दिया डीआरसी 07 का। अभी एक केस आया सामने कि वो कह रहा भाई साहब मेरा तो सब कुछ हो गई थी बातचीत, सब कुछ लेना देना सब हो गया था, फिर मेरे को डीआरसी 07 दे दिया। अब ऑफिसर ये कह रहे हैं कि भाई साहब कोई बात नहीं है, डीआरसी 07 दे तो दिया है ऑर्डर, अब हम रेक्टिफिकेशन कर देंगे। तो भाई जो भी डिपार्टमेंट के अंदर डील कर रहा है प्रोफेशनल जाकर, वो सावधानी से डील करे, क्योंकि जब ये लोग ऑर्डर पास करते हैं तो उसमें कहीं ये नहीं लिखते कि भाई इस इस पॉइंट पर हमने डिमांड रेस करी थी, इस इस पॉइंट पर असेसी ने ये रिप्लाई दिया, तो इस ग्राउंड पर हम ये ऑर्डर ड्रॉप कर रहे हैं। वो सिंपल एक फॉर्मेट होता है कि भाई असेसी ने रिप्लाई करा, हमने डीआरसी 03 उन्होंने जमा करा, हमने डीआरसी 04 में एक्सेप्ट कर लिया और प्रोसीडिंग ड्रॉप कर दी। लेकिन इंटरेस्ट कैसे ड्रॉप करा ये कभी नहीं लिखते।
तो भाई जो ये ऑर्डर और नोटिस आ रहे हैं गुजरात High Court के स्टे होने के बावजूद भी इनकी वैलिडिटी पे क्वेश्चन आ सकता है और गुजरात में तो क्वेश्चन आ ही सकता है, ठीक है। तो ये मेरे को डिस्कशन आपसे करना था, क्योंकि अगले छः महीने तुम बहुत ज़्यादा डिपार्टमेंट में जाने वाले हो, सुबह शाम जाने वाले हो, और कुछ लोग तो शाम को पाँच बजे के बाद जाएंगे, छः बजे के बाद जाएंगे, ठीक है ना, अलग ही पर्पज के लिए, ठीक है। तो वहाँ पर एक नुकसान आपका हो सकता है कि पता चले आप सेटलमेंट करके ये केस क्लोज करो और वो दोबारा ओपन हो जाए, और अगर आप केस क्लोज करा भी रहे हैं तो दोबारा से नोटिस ऑर्डर आ सकता है इंटरेस्ट और पेनल्टी का, ठीक है ना। तो ये मत सोचना कि भाई साहब एक बार ख़त्म तो सब कुछ ख़त्म, ऐसा नहीं होगा, ठीक है, समझे मेरी बात। सेक्शन 73 में नहीं आएगा तो सेक्शन 74 में आ सकता है, ठीक है ना। कई लोग तो GSTR 9 ही नहीं भर रहे, उनकी 18-19 की टर्नओवर क्रॉस हो रही है, 18-19 की टर्नओवर क्रॉस हो रही है 2 करोड़ से ऊपर, वो कह रहे 9 भरते नहीं है क्योंकि नोटिस आया ही नहीं, ठीक है ना, नोटिस आया ही नहीं। अरे भाई नोटिस नहीं आया तो तुम 9 ही नहीं भरोगे, ऐसा कैसे हो सकता है भाई? जो कंप्लाइंस है वो तो करना ही पड़ेगा, नहीं तो सेक्शन 74 का तो नोटिस कभी भी आ जाएगा। वो सिंपल लिख देंगे सेक्शन 74 में कि तुमने सप्रेशन करा है टर्नओवर का। तो मेरे हिसाब से जो भी चीज़ें हो रही हैं पूरी तरीके से सही नहीं हो रही, जो लोग भी कर रहे हैं तो भैया जो भी चीज़ कर रहे हो ठीक सोच समझ के करो। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ, और हाँ आपने ऐप डाउनलोड कर ही लिया होगा तो फटाफट से अर्जुन कोर्स हम स्टार्ट कर रहे हैं, तो अर्जुन कोर्स को ज्वाइन कर लेना। सर अर्जुन कोर्स की पहली क्लास में क्या पढ़ाओगे? भाई हमारी जो अर्जुन कोर्स की पहली क्लास है 7 जनवरी को होगी शाम को 3 बजे से। उसके अंदर GST का पूरा बेस बताएंगे कि GST आया क्यों, जो हमारा संविधान है, संविधान का GST से क्या लिंक है, संविधान को क्यों अमेंड किया गया, ये सारी चीज़ें बताएंगे। तो ये 150 से ऊपर घंटे का कोर्स जाने वाला है, तो इसे फटाफट से ज्वाइन कर लो अगर तुम GST में अर्जुन बनना चाहते हो तो, ठीक है ना, समझ गए मेरी बात। चलिए इस वीडियो को यहीं क्लोज करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना कि वीडियो कैसी लगी। Thank you ji.